नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का मारे इस असोगी डिवी यूटूब चैनल में दोस्तों मुरा ना मसुख सैनी है और आज के लेक्टर के अंदर आप समाझ लिएते हैं इंडेश्टियर आप्टोमेशन सिस्टम के अंदर या यू कहें कि इंडेश्टियर लेकिए प्रस इसकी मिनिट्स भी लेकिए ताकि एक बेसिक आपको पता चाले जाए कि प्रॉसेश्टियर आखिर कौन-कौन से होते हैं जिनको कंट्यूइश्ली वाच करना होता है कंट्यूइश्ली मेजर करना होता है और डिजार्ड आउट्पूट के लिए सैट पॉइं की आप करना है मेंट्र करना है इनको इनको इंपर्टन्ट रहते हैं और इन्ही पारामेटर के द्वार ही किसी प्रॉसेस को परफॉर्म कराया जाता है प्रॉसेज plant में या automation system में इंडस्ट्री में ये यूज होते हैं दूसी चलते हम समझ जेते हैं कि what is process variables ठीक है process variables मतलब कोई process हो रही है आपकी कोई भी आपको manufacture करना है किसी product का उस product को manufacture करने के लिए उसमें raw material लगता है raw material लाना होता है raw material को कई सारी process से गोजारा जाता है और process से करते हुए इसको temperature high करेंगे down करेंगे pressure बढ़ाएंगे flow भी करा जाएगा one place to another place के लिए pipeline through इन सारी process होने के बाद final product आपको output के भाँ मिलता है जो कि हमको desired होता है अब desired output प्राप करने के लिए उससे पहले जो process हुई उसमें आपके important variables होते हैं उनको भी हमको continuous बाच करना होता है वो है आपके यहां पर देखा है कि flow pressure temperature is the basic three variables इसके बाद the level is another process variable यानि कि कोई process है एक particular temperature भी उसमें रखा जाता है flow भी रखा जाता है particular और एक pressure रखा जाता है यह 3 important process variable होते हैं इनके दोरह कोई process आपकी परफॉर्म नहीं हो सकती यानि कोई product आपका manufactures नहीं हो सकता साथ में यह liquid की form में बाटर लेवल भी है या liquid है कोई है तो उसका यह tank में storage कर रहा है या लेवल आपको maintain करना या बॉयलर है उसमें भी आपका water यहां पर maintain करना है तो महाँ पर आपका लेवल यह process variable होते हैं इसके लावा और भी अन्य कई variables होते हैं जैसे आपका vibration measure करना कोई machine अपकर कंपन हो रहा है vibration acceleration या displacement यह कई सारे parameters रहते हैं उनको भी measure करते हैं लेकिन मैं important flow pressure and temperature होते हैं तो इनीचल के सबस्क्राइब लेते हैं कि flow आकर क्या होता है flow हम जानते हैं इसकी dimension मिलेका मैं सभी पता है कि flow is the moment of fluid inside a pipe in a given direction it is also defined as the volume per unit of time तो यह होगे flow, flow यानि कि particular किसी pipeline में आपका fluid उस pipeline में एक particular direction में flow हो रहा है तो उसको हम flow बोलेंगे या इसको दूस तरीके से बोल सकते हैं, it is also defined as the volume per unit of time, एक unit time में कितना volume उस fluid का या liquid का flow हो रहा है उसको हम बोलेंगे flow ठीक है तो बोलेंगे तो इसकी unit भी होगी, तो unit इसको यहाँ पर मैं लिका है unit kg per hour, kg per hour, एक hour में कितने kg fluid आपका flow हुआ है या लीटर पर मिनिट, एक मिनिट में कितना लीटर, फ्लोडाफ का flow हुआ है, या gallons per minute, या meter cube per hour, या newton meter cube per hour जनरली, meter cube per hour, जो unit है वो जनरली यूस की जाती है, flow measure में या flow measuring system में, के लिए नहीं से जते हैं, pressure, pressure यानि कि एक प्रकार का दवाव, ठीक है तो इसकी definitions, वैसे pressure के बारे में already हम discuss कर चुके, separate video बनाया, फिर भी यहाँ पर एक variables की बात की जा रही तो इसको समझने पड़ेगा, pressure is defined as force per unit area एकाई छेत्रफल पर लगने वाले welcome बोलते है, pressure यानि घंदी में दवाव यहाँ पर इसको define किया गया है, P equal to F upon A, where F equal to क्या है force, A equal to क्या है area and P equal to क्या है pressure तो definitions के लिए कि, एकाई छेत्रफल पर लगने वाले welcome को हम बोलते है, pressure या P equal to F upon A इंगले से बात किया है, pressure is defined as the force per unit area, तो यह भी pressure unit, pressure is important unit या important parameter या important process variable in process industries ठीक है, बिना इस pressure parameter को measure, set, observe, calibration, pressure instruments के इनके अलावा यह यह प्रोसेस या यह सारे factors यह हम नहीं ध्यान रखेंगे तो कोई process आपकी desert output नहीं दे पाएगी ठीक है, इसलिए important parameters होता है या बेरिवस होता है pressure measurement system, industrial automation system या industrial instrumentation system के अंदर ठीक, तो यहाँ पर इसकी unit बात के रहाती है, units होती है, पास्काल, वार, kg per meter square, sorry kg per cm square या lv per inch, limit per inch square और भी कई सारी units होती है, generally यह use की जाती है, mmhg, mmh2o और भी कई सारी units आपको देखने मिल जाए process plant में और phrasal थड़ाता है temperature, ताप मान, यदि कोई raw material है उसको particular product में आपको convert करना है तो निश्ची दि उसको गर्म किया जाएगा और गर्म भी कितने temperature पर करना है और continuously कितने temperature पर उसको heat देके रखना है या cold करना है तो कितने temperature तक उसको down करना है temperature तो इसकारण से यहाँ पर temperature measurement एक important parameter होता है तो इसलिए temperature को basis रूप से measure, observe, set point, calibrations और देखाया है तो automation system में basis role play करता है temperature किसी product का manufacturing system है या manufacturing process है तो इसकी definitions है, it is the degree of hotness or coldness of a body in its cold temperature, simple है definitions लेकिन इसका काम काफी बड़ा होता है process industries में It is the degree of hotness or coldness of a body in its cold temperature, clear, इसकी unit की बात किया है तो इस सभी को पता होता है degree Celsius हम general use करते है तो degree centigrade, degree Fahrenheit, degree Kelvin, degree Rankine, यह इसकी units होती है temperature की यह तीन important process variable होते है process parameter होते है जो industrial automation system में generally use किया थे, इसके लाभ़े एक और है level, it is the difference between height and यह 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 जो है कि top and bottom in a desire level या desire tank या इसको इसको बोल सकते है कि the height of a water column, liquid और powder 80 से कुछ भी हो सकता है, कोई particular कुछ भी हो सकता है tank में add the desire measure of minimum level, point to maximum level, point is called level, minimum and maximum जो level है उसके difference को हम बोलेंगे level किसी particular tank में या measured आपका जो भी है results है उसमें, ठीक इसकी unit हो दिए आपकी millimeter हो सकती है, centimeter हो सकती है, meter में हो सकती है या यह एक और रता percentage, कितने percentage level आपका up down हो रहा है, ठीक इस तरीके से हम इसका measurement कर सकते हैं तो यह important parameter थे, important process variable थे, इनके type हमने समझी है और इनकी unit समझी, units of measurement, industrial automation system के लिए ठीक, basic overview इस वीडियो में अंदम से हम दैना चाहते थे, process variable लिए जो कि आपको सौझ में आगा हुआ, industrial automation system में इसके अलावा भी आपके बाद कोई doubts है, कोई query से दने शिट कमेंट करके आप पूछ सकते हैं और यह दि आपको बताएगे informations, process related यह अच्छे लिए एक वीडियो को like करें, यह से हमको motivation बढ़ेगा और आप चाहते हैं इस पर और uninteresting education related video lectures आपको मिलते रहें तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों